प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे भारत भूषण अग्रवाल की कविता दूंगा मैं। प्यारे विद्यार्थियों, ये कविता रेखांकित करती है कि इतिहास निर्माण में प्रत्येक व्यक्ति की भूमिका है। साधारण से साधारण व्यक्ति भी अपना अमूल्य योगदान देता है और यह सड़क हमेशा निर्माणाधीन रहती है, निर्मित होती रहती है और कविता का जो फलक है वो राजे महाराजाओं की बजाय सामान्य से सामान्य व्यक्ति तक पहुंचा हुआ है, मेहनतकश व्यक्ति तक पहुंचा हुआ है, श्रमिक जन तक पहुंचा हुआ है कि हम उस श्रम का सम्मान करें। कविता शुरू करते हैं। दूंगा मैं नहीं, नहीं हिचकूंगा कि मेरी अकिंचनता अनन्य है, कि मैं ऐसा हूं कि मानो हूं ही नहीं, हाँ नहीं हिचकूंगा। कवि बोलता है, दूंगा मैं, हे अतिथि, मैं तुम्हें सब कुछ अर्पित कर दूंगा। क्या अर्पित कर दूंगा? मेरी अकिंचनता, मेरी तुच्छता अद्वितीय है, बहुत ज्यादा है, लेकिन फिर भी मेरे पास जो कुछ भी है, जो भी मानवीय विचार है, जो भी संवेदनाएं हैं, जो भी मिठास है, जो भी अपनापन है, वो सब कुछ मैं तेरी झोली में भर दूंगा, वो सब कुछ मैं तेरे ऊपर लुटा दूंगा, वो सब कुछ मैं तेरे चरणों में अर्पित कर दूंगा। कि मैं तुम्हें तृप्त कर पाऊं, मुझ में सामर्थ्य कहाँ कि अपने को निस्व करके भी तुम्हें बांध नहीं पाऊंगा और नहीं सोचूंगा यह भी कि आखिर तुम मुझे छोड़ चले जाओगे, जैसे नदी का जल डूहों को तोड़ छोड़ चला जाता है। और कहने लगा, ए राही, कि मुझ में वो सामर्थ्य नहीं है, शक्ति नहीं है कि मैं सब कुछ आपके चरणों में अर्पित करने के बावजूद भी तुझे अपने बंधन में बांध पाऊं। और मुझे पता है एक दिन तुम चले जाओगे, जिस प्रकार नदी अपने किनारों को छोड़ करके आगे बढ़ जाती है। मुझे पता है चलना ही जीवन है और ए राही, तुम निरंतर चलते जाओगे, मुझे इस बात का पूरा विश्वास है। सोच छोड़, हिजक छोड़, दूंगा मैं देता हूं, लो यह लो, ओ तुम अनजाने अतिथि आज भर के, लो यह पराग जो अपनी शक्ति में मात्र गुनगुनाहट है, पर जिसे देकर ये मेरे होठ समाधि बन जाएंगे। और कहने लगा कि मैं हर प्रकार की चिंताओं को छोड़कर, हर प्रकार की हिचकिचाहट को छोड़कर, ये अतिथि, मैं अपने पराग को, अपनी मिठास को, जिसकी थोड़ी सी गुनगुनाहट है, वो तुझे अर्पित कर दूंगा और मेरे होठ समाधि के समान पवित्र हो जाएंगे। यानी मेरी कविताओं की मिठास जब आपके व्यक्तित्व में शामिल हो जाएगी तो मुझे ऐसा लगेगा कि मैंने जो भी साहित्यिक रचनाएं की हैं, जो भी मेरा साहित्यिक अवदान है, मैं धन्य हुआ, कृतार्थ हुआ। ये अतिथि, मेरे पास जो कुछ है वो सब कुछ आपको मैं अर्पित कर रहा हूँ, वो सब कुछ मैं आपको दे रहा हूँ। आप इसको लेकर के नदी के समान निरंतर चलते रहो, आपका जीवन निरंतर गतिमान रहे। लो यह आग जिसकी चिंदगी में जलन तो क्या, ताप भी नहीं, पर जिसे देकर ये मेरी अस्थि विभूति बन जाएंगी। और कहने लगा कि हे मित्र, लो यह आग, यह आग लो जिसकी चिंदगी में जलन तो क्या, इसकी चिंगारी में जलन नहीं है, ताप भी नहीं, बल्कि उष्णता भी नहीं है, पर जिसे देकर, लेकिन यदि इस आग को आपने अपना लिया तो मेरी अस्थियां, मेरी हड्डियां पवित्र बन जाएंगी। हे राही, मैं अपने विचारों की आग आपको समर्पित कर रहा हूं और ये आग जलाने वाली नहीं है, बल्कि ये आग निर्माण करने वाली है। यानी एक आग वो होती है जो सब कुछ समाप्त कर देती है, नष्ट भ्रष्ट कर देती है, और एक आग चूल्हे की होती है जो कच्चे अन्न को पक्के भोजन में तब्दील कर देती है। यानी जो चूल्हे की आग है वो रचनात्मक है, वो सृजनात्मक है। तो कवि कह रहा है, मैं अपने विचारों को आपको अर्पित कर रहा हूं, सर्वस्व अपना आपके ऊपर लौटा रहा हूं। इसका अभिप्राय ये है कि ये विचार आपके व्यक्तित्व का निर्माण करेंगे, आपके अंदर एक नई सृजनशीलता का जन्म देंगे। आगे बढ़ते हैं। लो मैं देता हूं अपना पराग राग, आग है अपनी, जो मैं हूं, जो मेरा सर्वस्व है। और कहने लगा कि मैं देता हूं पराग राग, ये पराग के कण, ये पराग का सौंदर्य जो मेरा अपना है, बेहिचक देता हूं, मुट्ठी पर मुट्ठी भर अपने को रीता कर देता हूं, तो लो तुम वो अतिथि यह सेवा स्वीकार करो।
हे अतिथि, हे राही, जो कुछ मेरे पास है वो सब कुछ आप अपनी झोली में समेट लो। जो भी मेरे पास अपनापन है, जो भी मेरी मिठास है, जो भी मेरी आग है, वो सब अपने व्यक्तित्व में शामिल कर लो। और महत्वपूर्ण बात कहने लगा, भूल कर भी इससे तुम्हारा काम नहीं चलने का। बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है कविता की, लेकिन केवल इसी से काम चलने वाला नहीं है। यानी यदि तुम लंबी यात्रा पे निकलना चाहते हो तो अपनी पांव की मांसपेशियों को तुमने खुद ही मजबूत करना पड़ेगा। हाँ, मैं उस दिशा की ओर संकेत कर सकता हूं, उस दिशा की कठिनाइयों की ओर बता सकता हूं, उस दिशा की वैचारिक यात्रा में मैं आपका सहयोगी हो सकता हूं, आपका सहयोग कर सकता हूं, लेकिन चलना तुम्हारा काम है। तुम अपनी राहों के खुद ही अन्वेषी हो। देता हूं क्योंकि तुम मेरे द्वार आए हो और मेरे पास है देने को अपनापन। देता हूं क्योंकि मैं जानता हूं तुम मुंह अंधेरे से इस गली के घर घर के द्वार द्वार पर दस्तक दे देकर थक गए हो। हे मित्र, मैं सब कुछ तुम्हें समर्पित करता हूं। मुझे पता है कि तुम सुबह सुबह से इस गली मोहल्ले के प्रत्येक घर घर के द्वार पे जाकर के उसकी सोंगल खटखटा रहे हो और किसी ने तुम्हारी आवाज को कान नहीं दिए हैं, किसी ने तुम्हारी बात को सुना नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें समझता हूं, मैं तुम्हें जानता हूं। साथियों, यहां तुम समझ सकते हो कि कवि वहीं पहुंचता है जिसको कोई तवज्जो नहीं देता। कवि की सार्थकता यही है, कवि की शक्ति यही है कि जो चीजें दुनिया की नजरों से छूट जाती हैं, कवि उन नजरों पर पैनी निगाह रखता है, उनको पकड़ लेता है, उनको अपनी कविताओं में तवज्जो देता है और वही आगे चल करके मनुष्य को उसकी कमजोरियों के बारे में बताती हैं, उसके अभावों के बारे में बताती हैं, उसकी ओर संकेत करती हैं कि हमें इस प्रकार की दुनिया बनानी है जहां प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक छोटे से छोटे नागरिक का भी हम सम्मान कर पाएं, उसके भाव और विचारों तक हम पहुंच पाएं। भीतर थी चहल पहल, राग रंग गूंज समारोह की, पर किसी ने सुनी नहीं तुम्हारी वह खटखटाहट, क्योंकि सबने सोचा कि तुम तो भिखारी हो, दीनहीन याचक परोपजीवी। और कहने लगा कि सारी दुनिया अपने खुशियों में डूबी हुई थी, अपने ख्यालों में खोई हुई थी, लेकिन तुम्हारी बात पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? कि सबने सोचा कि ये सामान्य सा तुच्छ व्यक्ति है, ये भिखारी है, याचक है, ये दूसरों की दया पर जीने वाला व्यक्ति है। लेकिन मैं जानता हूं कि छोटे से छोटा व्यक्ति भी इस दुनिया का महत्वपूर्ण है। उस व्यक्ति के अंदर भी न जाने कितनी निर्माण करने की शक्ति उस व्यक्ति के हृदय में छिपी हुई है, मुझे इस बात का पता है और इसलिए मैं तुझे सब कुछ अर्पित करता हूं जो कुछ मैंने जिंदगी में प्राप्त किया है। पर मैं पहचानता हूं, कवि कहने लगा कि पर मैं पहचानता हूं कि तुम अतिथि हो, तिथि से परे हो, इतिहास हो। दूंगा मैं, इतिहास हो। ये इस कविता की सबसे महत्वपूर्ण पंक्ति है, या ये कहें कि इस महत्वपूर्ण शब्द है इस कविता के कि इतिहास हो, यानी हर व्यक्ति इतिहास निर्माण करने की शक्ति रखता है। उसको पहचाना जाए, उसकी भावनाओं का सम्मान किया जाए। कवि हमारे सामने बार-बार इस कविता में ये रेखांकित करना चाहता है, कोई भी जो व्यक्ति है कितना ही छोटा क्यों ना हो, लेकिन उसकी जो अदृश्य शक्ति है वो मानवता के लिए न जाने कितना फायदा पहुंचा सकती है, कितना लाभ पहुंचा सकती है। मुझे यहां पर अब्दुल बिस्मिल्लाह का उपन्यास समर शेष के नायक की वो पंक्तियां याद आ रही हैं। इतिहास केवल राजे और महाराजाओं का नहीं होता, इतिहास सामान्य व्यक्ति का भी होता है। जब वह हर रोज लड़ता है, झगड़ता है, वो परिस्थितियों से टकराता है, जूझता है, हारता है, लेकिन फिर भी चला जाता है, चला जाता है। अर्थात हर व्यक्ति जो छोटे से छोटा है, जो श्रमजीवी है, जो मेहनत कश है, जो लगातार अपनी परिस्थितियों से टकरा रहा है, उस व्यक्ति का सम्मान होना चाहिए, उस व्यक्ति को इतिहास में जगह मिलनी चाहिए। और बहुत बार कहा जाता है कि जो कुछ इतिहास में छूट जाता है वही साहित्य में दर्ज होता है। धन्यवाद साथियों।
अब मैं आपको बताऊंगा व्याख्या के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें। सबसे पहले कवि का नाम, फिर उसकी कविता का नाम और फिर कविता का मुख्य संदेश। ये व्याख्या में आना चाहिए।
काव्यगत विशेषताएं। कवि ने इतिहास निर्माण में सामान्य व्यक्तियों की भूमिका को रेखांकित किया है। प्रयोगवादी शैली है, मुक्त छंद का प्रयोग है, अभिधा शब्द शक्ति की व्यंजना पूरी कम पंक्तियों में फैली हुई है, साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है जिसमें सहजता एवं सरलता का गुण विद्यमान है।
प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे भारत भूषण अग्रवाल की कविता फूल के बोल। भारत भूषण अग्रवाल प्रयोगवाद के महत्वपूर्ण कवि हैं और प्रयोगवाद की विशेषता है कि वो व्यक्ति चेतना पे बल देता है। तो फूल के बोल कविता में कवि रेखांकित करता है कि सौंदर्य रचना में नहीं, रचना प्रक्रिया में है।
बल्कि।
सौंदर्य वस्तु में नहीं, वस्तु प्रक्रिया में निवास करता है। आप देखते हैं बड़ी बड़ी सड़कें बड़ी बड़ी अट्टालिकाएँ, पुल, इमारतें, लेकिन उनका निर्माण किसने किया है? वो आम व्यक्तियों ने, वो मेहनत का तबके ने। इस फूल के बोल के माध्यम से कवि हमें उसी ओर संके, उसी ओर ले जाना चाहता है, उसी ओर संकेत कर रहा है कि मेहनत का सम्मान हो, श्रमिकों का सम्मान हो, तभी हम एक बेहतर संस्कृति का निर्माण कर सकते हैं। कविता शुरू करते हैं। हँसते खिलखिलाते रंग बिरंगे फूल क्यारी में देखकर जी तृप्त हो गया। नथनों से प्राण तक खिंच गई गंध की लकीर सी, आँखों में हो गई रंगों की बरसात। अनायास कह उठा, वाह, धन्य वसंत ऋतु। कवि क्यारी में खिले हुए फूलों को देख करके मुक्त हो गया, गदगद हो गया, उसका दिल प्रसन्नचित्त हो गया और वो उसकी सुगंध नथनों से लेकर के पूरे शरीर में फैल गई और उसके दिल से एक आवाज़ निकली कि वसंत, तू धन्य है, तूने इस प्रकार के सौंदर्य का निर्माण किया है। और उसकी आँखों से लगातार रंगों की बरसात होने लगी, अर्थात उसकी आँखों में फूलों के असंख्य रंग उभर आए। लौटने को पैर जो बढ़ाए तो क्यारी के कोने में दुबका एक नन्हा फूल अचानक बोल पड़ा, सुनो, एक छोटा सा सत्य तुम्हें सौंपता हूँ। धन्य है वसंत ऋतु ठीक है, पर उसकी धन्यता उसकी कमाई नहीं, वह हमने रची है। लेकिन जो ही कवि वसंत के सौंदर्य से अभिभूत होकर के वापस लौटने लगा तो एक फूल ने चुनौती देते, एक फूल ने चुनौती देते हुए कहा कि मेरी बात को ध्यान से सुनो, ये सौंदर्य वसंत ने नहीं रचा, ये सौंदर्य हमने रचा है। ये सत्य मैं तुम्हें बता रहा हूं कि सौंदर्य जो तुम देख रहे हो, ये सौंदर्य वसंत का नहीं, बल्कि सौंदर्य में असंख्य और करोड़ों करोड़ों छोटे छोटे पौधे लगे हुए हैं। हमने यानी मैंने और मुझ जैसे मेरे इन अनगिनत साथियों ने, जिन्होंने इस क्यारी में अपने अपने ठाव पर धूप और बरसात, जाड़ और पाला झेल, सुंदर को तपा है पूरी आयु एक पांव पर। और कवि को संबोधित करने लगा कि हे कवि, ये सौंदर्य वसंत ने नहीं बल्कि मैंने और मेरे साथियों ने रचा है, और हमने एक पांव पर खड़े होकर के विषम परिस्थितियों को सहन करके धूप, जाड़ा और बरसात को अपने ऊपर उसका मुकाबला करके हमने इस सौंदर्य को रचा है, हमने इस सौंदर्य का निर्माण किया है। तुमने ऋतु को बखाना, पर क्या कभी पल भर भी तुम उस लो को भी देख सके जिसके बल पर मैंने और इसने और उसने, यानी मेरे एक एक साथी ने मिट्टी का अंधेरा फोड़ सूरज से आंखें मिलाई हैं? कि तुमने ऋतु का गुणगान तो कर दिया, वसंत के सौंदर्य से तो अभिभूत हो गए, उसकी प्रशंसा तो तुम करने लगे, क्या तुम एक पल भी उस लो को देख पाए जिसकी शक्ति के माध्यम से हमने पृथ्वी की चट्टानी शक्ति को तोड़ करके सूर्य की शक्ति को चुनौती दी है, हमने सूर्य से आंख मिलाई है। यानी जितनी मेहनत से हमने सुंदरता का निर्माण किया है, ये कभी तुम वहां तक नहीं पहुंच पाए, तुमने उनको, उस चीज को तुमने समझा नहीं है। और यदि जानते तो तुम भी रंग जाते एक ऋतु। और कहने लगा कि यदि जानते तो तुम भी रंग जाती एक ऋतु, और यदि तुम इस सौंदर्य को जान जाते तो तुम भी एक नए सौंदर्य का निर्माण कर सकते थे, एक नई दुनिया का निर्माण कर सकते थे। यहाँ कवि की जो लाइन है वो बहुअर्थी हो गई है। यानी यदि श्रमिकों को अच्छे ढंग से समझ ले कोई भी देश, कोई भी संस्कृति, कोई भी राजनीति यदि मेहनत व्यक्ति का सम्मान करना शुरू कर दे तो एक नए दुनिया का निर्माण हो सकता है, एक नए संसार का निर्माण हो सकता है। जब तक हम मेहनत कश व्यक्तियों का सम्मान नहीं करेंगे, तब तक हम एक समावेशी भारत का निर्माण नहीं कर पाएँगे। ये कविता कहीं ना कहीं हमें अपनी संस्कृति के उन तत्वों को टटोलने के लिए भी मदद करती है कि क्यों एकलव्य का अंगूठा काटा गया और क्यों जो राजघराने में रहने वाले लोग हैं उनको सम्मानित किया गया। क्यों भारतीय संस्कृति में यदि हम देखते हैं कि जो निठल्ले व्यक्ति हैं उनको गौरवान्वित किया जाता है, उनको सम्मानित किया जाता है, पुरस्कार दिया जाता है, और जो मेहनत कश व्यक्ति हैं उन्हें अपमानित किया जाता है। न जाने कितने सूत्र जो हैं आप इसको देख सकते हैं। कभी-कभी मुझे वो बात याद आती है कि जब मैंने पहली पहली बार गवर्नमेंट जॉब में ज्वाइन किया तो गांव के लोगों ने मुझे कहा कि तू तो सरकार का जमाई बन गया है, यानी अब कुछ काम आपने नहीं करना है, यानी जो काम आपने नहीं करना है उसका भी सम्मान। हमारी पूरी की पूरी जो संस्कृति है वो इस प्रकार की है। यदि हम इस प्रकार की समीक्षा हम करते चलें अपने पाठ्यक्रम के माध्यम से, हम सही मायने में एक नए भारत का निर्माण कर सकते हैं, ऐसा भारत जिसमें मेहनत कश व्यक्ति का सम्मान हो। तो फूल सामान्य व्यक्ति का प्रतीक है जो पूरे वसंत के सौंदर्य को चुनौती देता है। तो सौंदर्य राजघरानों में निवास नहीं करता, सौंदर्य तो बल्कि मेहनत कश व्यक्तियों में की श्रम में निवास करता है।
प्यारे विद्यार्थियों, व्याख्या करते हुए कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना चाहिए।
धन्यवाद।
प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य। प्रसंग में कवि का नाम, कविता का नाम और कविता का मुख्य संदेश आना चाहिए। उसके बाद आप व्याख्या करेंगे और व्याख्या के बाद आप काव्य सौंदर्य पे आएंगे। काव्य सौंदर्य के लिए महत्वपूर्ण बातें हैं। कविता में जनता के दृश्य शक्ति एवं चट्टानी शक्ति की ओर संकेत किया गया है। प्रयोगवादी शैली है। फूल आम व्यक्ति का प्रतीक है। साहित्यिक खड़ी बोली का प्रयोग है जो भावानुकूल है और मुक्त छंद का प्रयोग है। प्रत्येक कविता के काव्य सौंदर्य अलग-अलग होते हैं, इसलिए हमें काव्य सौंदर्य के लिए अलंकारों, छंदों, मुहावरों, लोकोक्तियों का ज्ञान होना भी जरूरी है। धन्यवाद।
प्यारे विद्यार्थियों, आज हमने भारत भूषण अग्रवाल की दो महत्वपूर्ण कविताएं, फूल के बोल और दूंगा मैं, इनकी व्याख्याएं की। इनकी विषय वस्तु से आप जरूर परिचित हो गए होंगे और कवि इन कविताओं के माध्यम से क्या संदेश देना चाहता है उस संदेश को भी आपने जरूर समझ लिया होगा, जान लिया होगा, ऐसा मेरा विश्वास है। तो इन कविताओं के आधार पर जो महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं परीक्षा के लिए, जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो इस प्रकार रहेंगे। दूंगा मैं कविता के सार को अपने शब्दों में लिखिए। दूंगा मैं कविता के सार को अपने शब्दों में लिखिए। नंबर दो, दूंगा मैं कविता की प्रतीकात्मकता पर प्रकाश डालिए। और इसके बाद फूल के बोल कविता के जो महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे वो इस प्रकार से रहेंगे। फूल के बोल कविता के माध्यम से कवि ने साधारण जनता की चट्टानी शक्ति की ओर संकेत किया है, स्पष्ट कीजिए। और नंबर दो, फूल के बोल कविता का उद्देश्य अपने शब्दों में लिखिए। फूल के बोल कविता के महत्वपूर्ण प्रश्न ये हैं कि फूल के बोल कविता के माध्यम से कवि ने साधारण जनता की चट्टानी शक्ति की ओर संकेत किया है, स्पष्ट कीजिए। और नंबर दो, फूल के बोल कविता की प्रतीकात्मकता पर प्रकाश डालिए। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपने इन प्रश्नों को करके अपने संबंधित प्राध्यापक के पास जमा करवाना है। आप माध्यम कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि संभव है तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से, मेल के माध्यम से, आप शिक्षा सेतु के माध्यम से या कोई और इस प्रकार का ग्रुप आपके महाविद्यालय ने चलाया हुआ है जहां विद्यार्थियों से बातचीत हो सकती है, तो वहां पर उस सामग्री को जमा करवा दें। नहीं तो हार्ड कॉपी में आप जमा करवा सकते हैं, उसकी पीडीएफ बना करके आप अपने प्रोफेसर के पास भेज सकते हैं। और सामग्री के लिए आपके पास बहुत सारे माध्यम हैं। आप चाहो तो जो हमारी प्रतिष्ठित पुस्तकें हैं उनकी आप सहायता लीजिए, अन्यथा यदि आपको ईपीजी पाठशाला पर इससे संबंधित कोई लेक्चर है उसको आप वहाँ से ले लें। यूट्यूब पर बहुत सारे लेक्चर आपको इससे संबंधित मिल जाएंगे, वहाँ से आप ले सकते हैं। भारत भूषण अग्रवाल पर की कविताओं पर कविता कोश पे भी कुछ सामग्री आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप सामग्री ले सकते हैं। दिल्ली की जो डिजिटल लाइब्रेरी है वहाँ से भी आप सहायता ले सकते हैं। तो साथियों, बहुत सारे माध्यम हैं, या किसी विश्वविद्यालय का जो प्रतिष्ठित प्रोफेसर है, यदि उसने इस प्रकार की सामग्री जनरेट की हुई है बच्चों के लिए, तो वहाँ से भी आप इस सामग्री को ले सकते हो। तो इस ये सारी जो सामग्री है वो आपस में मिलान करके, यानी आप यानी कुछ बातें आप इंटरनेट से ले लें, वेबसाइट से ले लें, कुछ बातें आप हार्ड कॉपी से ले सकते हैं, कुछ बातें जो आपने कविता में अपने प्रोफेसर से सुनी है उसको ले सकते हैं, और उन तमाम सामग्री का मिलान करके एक बेहतरीन और शानदार प्रश्न आपका तैयार हो जाएगा। और उसके बाद आपने मूल्यांकन के लिए अपने प्रोफेसर साहब के पास उसको भेजना है ताकि उसका मूल्यांकन हो पाए और जहाँ पर कुछ कमी रह गई है उस कमी की ओर संकेत किया जाए, आपको सचेत किया जाए कि इस प्रकार की जो कमियां हैं वो समय रहते दूर की जाएं। और साथ ही साथ यदि कोई इतनी बेहतरीन बात है वो और विद्यार्थियों के साथ भी उस बात को शेयर किया जा सकता है और विद्यार्थियों के साथ भी उस बात को बताया जा सकता है। तो आप सबका धन्यवाद।